जैहिंद आप सब लोगों को मैं चिनार को डैगेट डिवेजन और जैनके पुलीस की तरफ से यहाँ वेलकम करता हूँ पिछले कुछ दिनों से हमें यह इंटलिजन्स आ रही थी कि पाकिस्तान के तंजीमें यहाँ उड़ी के अंदर इंफिल्ट्रेशन करना चाते और उनका मुद्दा था यहाँ पे इंफिल्ट्रेशन करके जमू एंट कश्मीर के अंदर जो शान्ती भाल हो रखी है उसको और बारामुला उड़ी तैसील के अंदर कोई खलबली करना किसी आइडी के तहरे कोई एक बड़ा धमाका करना और एक टैदर्स गूर्प को इंफिल्ट्रेट करके यहाँ पीस को डिस्टेबलाइज करना इसी इंटेलिजेंस इंपूर्ट्स के मद्दे नजर फौज ने और पुलीस ने अपना इंटेलिजेंस और CICT ग्रेट को और मिल्भूत किया और पिछले कुछ दिनों के अंदर हमारी जो डेगर डिवेजन की फौज की आगे अंबुश लेक कर रहे थे उनको हमने इंटेलिजेंस इंपूर्ट्स के हसाब से साइट किया आज सुबे तकरीबन छे चालिस पर बहुत बुरा मौसम था बारिश पढ़ रही थी और फौक का महौल था हमारे यहां रुस्तम बटैलिन के हतलंगा एरिया के अंदर एक जो एंबुश साइटिड था उसने नोटिस किया कि तीन से चार टेरिस्ट ये लोसी क्रॉस करने की कोशिश कर रहे हतलंगा नाला के नजदीद इमेजिटली कॉन्टैक्ट इसका बिश किया गया ये टेरिस्ट के साथ फायर फाइट तकरीबन दो हिंटे तक चली चे चालिस से लेके आठ चालिस तक इस फायर फाइट के अंदर निदुश सान फौज ने UBGLs, MGLs और Rocket Launchers का इस्तमाल किया और इस फायर फाइट के अंदर एक टेरिस्ट निट्रलाइज किया गया इसके बाद जो एमबुश पार्टीज वहां थी उन्होंने नोटिस किया कि दो टेरिस्ट जो की इंजर्ड हुए हैं उन्होंने अपनी थोड़ी मूव्मेंट बदल ली है तो उसके असाब से एमबुश ने रिसाइट किया और तकरीबन सवा नो बजे फिर से एक सेकंड फायर फाइट शुरू हुई ये फायर फाइट तकरीबन आदे गेंटे तक के लिए चली जिसके अंदर की दूसरा टेरिस्ट भी निट्रलाइज कर दिया गया इसी तोरान तीसरा टेरिस्ट जो इंजर्ड हुआ था वो पाकस्तान फाइट की पोस्ट जो नजदीक में हैं उनके फायर सुपोर्ट की मदद में उसने एकस्फिल्ट्रेट किया इसमें ये चीज नोट करने की जुरूरत है कि पाकिस्तान आर्मी की कोस्ट ने इस टेर्रेस को इस फिल्ट्रेट करने के लिए फायर सुपोर्ट दिया और हमारी तरफ फायर किया फा़ज की जो पार्टी इनवाड थी उन्होंने वहां व insightful भी फ्लाई किए पाकिस्तान फा़ज ने हमारी underworld के उपड भी फायरं की और यह टेरिस जो तकरीबन 300-400 मीटर पाकिस्तान की तरफ एक्सफिल्ट्रेट किया वहाँ जंगल एरिया के अंदर यह जाके वहाँ गिर गया और हमारे अनुमान के साब से वह उसकी वहाँ, he was killed there and उसके बाद उसकी बॉड़ी वहाँ से रिकवर की गई and weather बड़ा खराब था, इसके कारण clarity भी नहीं आई बट further operations and search इस area में दो बज़े तक चलती रही है, operation दो बज़े initially called off हो गया है, अभी इलाके के अंदर अभी भी search चल रही है, हमारी parties वहाँ तैनात है and अभी तक का operation जो की 8 गिंटे तक के लिए चला है, इस operation के अंदर पाकिस्तान के तीन terrorists neutralize कर दिये गए हैं, दो terrorist की body recover की गई है, एक terrorist पाकिस्तान की side में जाके उसकी dead body पड़ी है, जिसका हमें अनुमाना की उसकी body उदर से recover कर दी गई है, किससे and ये operation दर्शाता है कि पाकिस्तान फौज किस तरीके से मुलवेज है, terrorist को हमारे यहाँ infiltrate करने की मदद करती है, उनकी fire support देती है और moral support देती है and कश्मीर के अंदर किस प्रकार से पाकिस्तान की फौज मुलवेज है, यहाँ पे हमारे peace और security को हाम करने के लिए देखिए ये इनका terrorist का ये एक पुराना modus operandi है, कि जब ये infiltrate करने की कोशिश करते हैं, ये बुरे मौसम का लहाज़ा लेते है and आप देख रहे हैं, पिछले 48 गेंटे से यहाँ हमारे बहुत बारिश पढ़ रही है और मौसम बड़ा खराब था, तो इस चीज का फैदा उठाने की कोशिश की है इनोंने and जब ये infiltrate करने की कोशिश करते हैं, पाकिस्तान की फौज जो वहाँ पूश्टे रहती है, वो मलविज रहती है इनकी सपोर्ट के दुरान and इस operation में जिस परकार से वो तीसरे टेदर्स को उनोंने exfiltrate करने में कोशिश मदद की ये पाकिस्तान फौज की जो involvement है उसको मलविज करता है